बिहार के बीटा में ट्राफिक बेवस्था फेल, सरकों पे लगी जाम, बढ़ी लोगों की परिशानी नमस्कार, आप देखे वी नूज 24 और मैं हुदिपक कुमार, पेसे बीटा बिहार से रईशामत की रिपोर्ट पतना जिले के बीटा थाना छेतर में जाम की समस्या एक गंभीर समस्या बन गई है रोज रोज के जाम से लोग तरस्थ हो गए हैं एक तरब भी संगर्मी तो दूसरी और भीटा की सरकों पर जाम में फसे गर्मी से परशान हो रहे हैं रहागी पताते चले कि जाम से निजात पाने के लिए भीटा में ट्रैफिक पुलिस के तेना पिकी गई उसके बाद भी लोगों को जाम से निजात नहीं मिल सका ये तो वही बात हो गई कि चार जिद दिन की चांदनी और फिर अंधेरी रात तक्रीबन 24 घंटे के अधिक समय से बेटा की सरकों पर जाम का सिल्शिला चल रहा है करिब 10 किलो मिटर तक वाहन कछोर की चांद चल रही है इस महा जाम में कई इमर्जन्शी अंबुलेंस समेथ अन्य बहान भी अशे हुए है बचाय जाता है कि बीती रात से जाम लगने का सिल्शिला सुरू हुआ जो अधि तक नहीं हट सका है जाम कुछ इस तरह से है कि अब पैदल चलने वालों की लेखली चलना मुश्किल हो गया है बेटा चौक से राखो पूल दू मुहानी के करीब 5 किलो मिटर तो वही चौक से कुलवर पूल तक करीब 10 किलो मिटर तक बेटा के शरकों पे जाम लगा हुआ है जब वी नूज 24 के संबादा था रईशाम ने लोगों से बात की तो उन्होंने कहा कि ये जाम की समस्या तो आम हो चुकी है जाम के बज़े से हम समय से डूटी, बच्चे इसकुल, मरीच अस्पताल नहीं जा सकते आलम ये है कि कोई इमर्जेंसी हो जाए तो ना एम्बुलेंस आ सकती है ना फाइर बिग्रेट की गारी बीटा की ट्रैफिक बवस्ता निल बटा सनाता है कहे तो बिलकुल ही जीरो बवस्ता है को की आमे में फाशे हूए है मैं सर मन्ना कि हम एक सभी बारती को ऐरह है आ फिर अभी गूअंत Oldies वीज़ तो तीने गारा वीज़ दख और तहां जा रहे हैं अभी जा रहे हैं रट पत्ना ताप पर नाम आपका नाम अपका नाम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें